सिवान के चर्चित ललू हत्याकान का पुलिस ने किया खुलासा जिस बंदूक से किया गया था हत्या उस बंदूक को किया गया बरामत साथी तीन कुखियात अपरादी को पुलिस ने दबोचा जीहा बिहार के सिवान से इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रहे है जहां सिवान के चर्चित ललू मिया हत्याकान का पुलिस ने खुलासा कर दिया बतादें की कुछ दिन पहले सिवान जिले के हुसाइन गंज थाना चेतर के सिवान सिस्वन मुख्य मार्क पर कुतुब चप्रा के नस्दीक ललू उर्फ तकी को बाइक सवार अपराधियों ने गोली मार कर मौत के घाट उतार दिया था बतादें की जमीनी विवाद से मामला जुड़ा हुआ था घटना के बाद स्थानी लोगों की मदद से ललू को सिवान के सदर अस्पताल में ले जाये गया जहां डॉक्टर ने उसे मृत घोशित कर दिया घटना की जानकारे मिलते ही परिजनों में कोहरा वहीं परिजन के दिये आवेदन पर पुलिस ने परात्मी की दर्श कर घटना में शामिल अपराधियों की गिरफतारी के लिए लगातार च्छा बिमारी कर रही थी वहीं पुलिस ने पूरे मामली का खुलासा कर दिया घटना में शामिल तीन कुख्यात अपराधी को रंग अंदर्व मी हुसेन गंज थाना प्रभारी विजे कुमार ने बताया कि पुलिस ने ललू हत्याकान का उत्भेदन कर दिया है घटना में शामिल तीन को कोक्यात अपरादी को रंगे हाथ गिरफतार कर लिया गया है साथी घटना में प्रयूगत हत्यार और मोटर सैकिल को भी बरामत किया गया है वोँए कागजी कारवाई कर तीनों को जेल भेज दिया गया है तस्वीरों में आप साफतोर पर देख सकते हैं कि यही तीनों अपरादी है जो पुलिस के शिकंजे में नजर आ रहे हैं बता दें कि जिस तरह बिहार में लगतार अपरात का ग्राफ बढ अगर पुलिस प्रशासन त्वरित कारवाई नहीं करेगी तो अपरादियों का मनोबल लगतार बढ़ता जाएगा इस पर प्रशासन को चाहिए कि जो भी घटना घटे उसके बाद त्वरित कारवाई करते वे घटना में शामिल अपराधी को गिरफतार कर ले वहीं इस घटना में शामिल तीन कोख्यात अपराधी को जेल भीज दिया गया है तस्वीरों में देख सकते हैं कि किस प्रकार थाना ध्यक्ष प्रेस कॉन्फरेंस करते हुए नजर आ रहे हैं